अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मुरैना में जहरीली शराब पीने से 20 लोगों की मौत पर एक उच्च स्तरीय बैठक की। मुरैना में जहरीली शराब पीने से मरने वालों का आंकड़ा बढ़कर 20 हो गया है। जहरीली शराब के सेवन से बीमार पड़ने पर मानपुर और पहावली गांव के कई लोग अस्पताल में भर्ती हुए। जहरीली शराब से होने वाली मौतों के मामले में मुरैना के जिला कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक को तत्काल प्रभाव से उनके पद से हटा दिया गया है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री Narottam मिश्रा ने कहा कि मुरैना की घटना के तुरंत बाद पुलिस अधीक्षक, कलेक्टर और एसडीओपी को निलंबित कर दिया गया। उन्होंने मुरैना की घटना को दुखद बताते हुए कहा कि इस तरह की घटना कहीं भी होगी तो वहां के कलेक्टर, एसपी और आबकारी अधिकारी तीनों जिम्मेदार माने जाएंगे। CM ने स्पष्ट किया था कि ऐसी घटनाओं को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है।
बहुत दुखद और गंभीर घटना थी।
क्या कुछ निर्णय
कल पांच लोग उसमें मुख्यमंत्री जी ने सस्पेंड किए थे। आज भी उन्होंने स्पष्ट किया कि इस तरह की घटना बर्दाश्त के काबिल नहीं है। तत्काल एसपी कलेक्टर को हटाया है, एसडीओपी को भी सस्पेंड कर दिया है। रायरू डिस्टिलरी को जांच के दायरे में लाए हैं। डिस्टिलरियों के अंदर जो पदस्थ रहते हैं ओआईसी, पूरे प्रदेश के डिस्टिलरी के ओआईसीओं की चक्री घूमेगी। यहाँ पर जो आगे से कोई इस तरह की पुनरावृत्ति न हो घटना की, इसके लिए भी बहुत सख्ती से आए। और अगर इस तरह की कहीं भी कोई घटना होगी तो वहाँ के कलेक्टर, वहाँ के एसपी, वहाँ के आबकारी अधिकारी, ये तीनों जिम्मेदार माने जाएंगे। ये अभी से एकदम तय कर दिया है। किसी कीमत पे इस तरह का बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जो भी इस तरह के काम करेंगे और वो बख्शे नहीं जाएंगे। सख्ती से तब भी निपटे थे, अब भी निपट रहे हैं, आगे भी निपटेंगे। घटना की पुनरावृत्ति न हो इसकी चिंता ज़्यादा करेंगे।
मतलब एक जिम्मेदारी तय कर दी गई है अगर इस तरह की घटना।
कलेक्टर और एसपी की जिम्मेदारी और आबकारी अधिकारी तीनों की जिम्मेदारी तय कर दी है। और डिस्टिलरी, वो घटना और इस घटना में अंतर है। यहाँ ओपी से बनाना प्रथम दृष्टया आ रहा है, वहाँ भट्टी से बनाना आता है, शराब बनाना मैन्युफैक्चर है, या ओपी का मनुष्य है, इसलिए इसको प्रकार अलग है।